जाते हैं और उसके एक दम बात डिफेंस का रिश्ता है वो पूरा अधानी जी के हाथ में चलते हैं उस्टेलिया में प्रदान मंत्री जाते हैं एट बैंक अव इंडिया वन बिलियोन डॉलर लोन अधानी जी को मोधी जी की पहली ट्रिप होती है बंगलादेश में वहाँ पर बंगलादेश को एलेक्रिसिटी बेचने का डिसिजन लिया जाता है कुछी दिन बाद बंगलादेश पावर डिवेलॉपमेंट बोर्ड 25 साल का कॉंट्रेट अधानी जी के साथ साइन करते है स्री लंका में स्री लंका इलेक्रिशिटी बोर्ड के रधान मंतरी जी इसरेल जाते हैं और उसके एक दम बात डिफेंस का रिष्टा है वो पुरा अदानी जी के हाथ में चलागा। उस्ट्रेलिया में प्रदान मंत्री जाते हैं, Kate Bank of India, वन बिलियन डॉलर्स लोन अधानी जी को उपकर जाते हैं, मोधी जी की पहली ट्रिप होती है बांगलादेश में, वहां पे बांगलादेश को इलेक्रिसिटी भेचने का डिसिजन लिया जाता है, कुछी दिन बाद बांगलादेश पावर डिवेलोप्मेंट बोर्ड 25 साल का कॉंट्रेक्ट अधानी जी के साथ साइन करते हैं, स्री लंका में स्री लंका इलेक्रिसिटी बोर्ड के चेर्मन कहते हैं, राजे पाकसा जी ने कहा कि हिंदुस्तान के प्रदान मंतरी ने उनको कहा है कि ये विंड पार का प्रोजेक्ट है, ये अधानी जी को देना है, पहले अधानी जी के हवाई जहाज में मोदी जी जाते थे, अब मोदी जी के हवाई जहाज में अधानी जी जाते हैं, पहले लोकल मामला था, फिर नैशनल मामला हो गया, उसके बाद इंटरनाशनल मामला हो गया ये इंदुस्तान की foreign policy नहीं है, ये अधानी जी की foreign policy है, उनके बिजनसेस बनाने की foreign policy है